What's up my YouTube family, welcome back to my channel. Guys आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Mupirocin ऑइंटमेंट के बारे में, इसकी यूजेस, बेनिफिट, साइड इफेक्ट, ये सारी चीज़ों के बारे में आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। I hope guys आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है वीडियो को ज़रूर से लाइक करें और जहाँ पर नए हो सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आगे भी इसी तरह हेल्पफुल वीडियो आपको मिलता रहे। तो गाइज चलिए बात करते हैं Mupirocin ऑइंटमेंट के बारे में, इसके यूजेस के बारे में, ये आपको कब डॉक्टर रेकमेंड करते हैं यूज करने के लिए। तो गाइज बताना चाहता हूँ ये जो Mupirocin ऑइंटमेंट है ये मेनली यूज किया जाता है गाइज बैक्टीरियल इन्फेक्शन में। बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने में इसका यूज होता है स्किन के ऊपर, और ये गाइज बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोकता है और आपकी जो इन्फेक्शन हुआ है बैक्टीरिया की वजह से आपकी स्किन में, उसको ये ठीक करने में मदद करता है। और हमेशा ही ध्यान रखें, इसको यूज़ करने से पहले आप अपने हाथ को अच्छी तरह साफ रखें और यूज़ करने के बाद भी आप अपने हाथ को अच्छी तरह साफ करें। एक साफ कॉटन के माध्यम से आप इसको अप्लाई करें तो बेहतर होगा। और ये ध्यान रहे कि ये ऑइंटमेंट आपकी मुंह में या आँख में नहीं लगना चाहिए। और गाइस देख सकते हैं ये ऑइंटमेंट कुछ इस तरह का आपको देखने को मिलेगा। इसका कई तरह के ब्रांड्स आपको मार्केट में देखने को मिल जाएगा। और कुछ सावधानियों को आपको ध्यान में रखना है। और अगर आपको ये जो ऑइंटमेंट है इससे एलर्जी हो-, होता है तो यूज़ करने से पहले आप अपने डॉक्टर को ज़रूर बताइए। और अगर आपका, आपको इससे एलर्जी होता है तो इसका यूज़ ना करें और हमेशा ही इसको यूज़ करने से पहले डॉक्टर की एडवाइस ज़रूर लें। और ये चीज़ का ध्यान रखें कि दो महीने से कम उम्र की बच्चों को आपको इससे नहीं देना है, उनके ऊपर इसको अप्लाई नहीं करना है। और इस चीज़ का आप ध्यान रखें, दो महीने से कम उम्र की बच्चों के ऊपर इसको अप्लाई ना करें और हमेशा ही डॉक्टर की एडवाइस लें। और अगर हम बात करें इसकी कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट की, साइड इफ़ेक्ट जैसे कि बर्निंग सेंसेशन होना, बर्निंग होना, स्टिंगिंग होना, और जिस जगह पे आप इसको अप्लाई किए हैं। और रेयर केस में देखने को मिल सकता है irritation, itching, reddening of the skin और ब्लिस्टरिंग वगैरह, ये रेयर केस में आपको देखने को मिल सकता है। और गाइज हमेशा ही ये मेडिसिन को आप छोटे बच्चों से दूर रखें। और इसको अगर हम बात करें स्टोर करने की, तो इसको बिलो थर्टी डिग्री टेम्परेचर में आप इसको स्टोर करें।
सो, कुछ इस तरह का ये ऑइंटमेंट आपको देखने को मिलेगा और इसका यूजेस के बारे में मैंने आपको बता दिया कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन को रोकने के लिए इसका यूज किया जाता है और इसको स्किन के ऊपर ही अप्लाई करें। आप इसको जहीं पर अगर बर्न वगैरह हुआ है और फट गया है उस जगह पे इसको अप्लाई ना करें। और इस यूज करने से पहले डॉक्टर के एडवाइस लेना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और जब भी आप इसको स्टोर कर रहे हैं ध्यान रखें थर्टी डिग्री सेल्सियस के अंदर अब इसको स्टोर करें, इसको फ्रीज ना करें, फ्रिज में इसका इसको स्टोर ना करें फ्रिज में। सो आई होप गाइज ये छोटा सा वीडियो में जितना हो सकता था Mupirocin Ointment के बारे में मैंने बताने की कोशिश किया है। अगर आपका कोई डाउट्स है तो नीचे कमेंट में मेरे को ज़रूर पूछ सकते हैं। अगर कोई गलत बोला है वो भी मेरे को आप बोल सकते हैं। सो आई होप गाइज आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है वीडियो को जरूर से लाइक करें, चैनल पर नया आए हो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आगे भी इसी तरह हेल्पफुल वीडियो आपको मिलता रहे। Take care guys.